Hello बच्चों, let's read this question and the question says that a converging lens of focal length 5 centimeter is placed at a distance of 20 centimeter from a screen. How far from the lens should an object be placed so as to form its real image on the screen? तो आइए बच्चों अब इस क्वेश्चन को हम सॉल्व कर लेते हैं। इस क्वेश्चन में हमसे ये कहा गया है कि converging lens of focal length 5 centimetre का, वहाँ उस पर हमने 20 सेंटीमीटर पर एक स्क्रीन रखी हुई है। तो हमसे ये कहा गया है कि किस दूरी पर जो है ऑब्जेक्ट हमें रखना चाहिए कि जो इमेज, इमेज है हमारी वो रियल बने स्क्रीन पर। तो इस क्वेश्चन में जो बच्चों हम की कॉन्सेप्ट यूज़ करेंगे, की कॉन्सेप्ट, की कॉन्सेप्ट हम यूज़ करेंगे कॉन्वेक्स लेंस, कॉन्वेक्स लेंस। अब आइए हम देख लेते हैं कि हमारे पास क्या डेटा गिवन है। यहाँ पर हमारे पास क्या कहा हुआ है कि फोकल लेंथ हमारे पास, फोकल लेंथ जिसे कि हम एफ से डिनोट करते हैं, वो है हमारे पास 20 सेंटीमीटर और वो है हमारे पास बच्चों यहाँ पर 5 सेंटीमीटर है फोकल लेंथ, फोकल लेंथ है 5 सेंटीमीटर। और हमने स्क्रीन जो रखी हुई है बच्चों वो 20 सेंटीमीटर पर रखी हुई है, तो मतलब जो हमारी इमेज बनेगी वो 20 सेंटीमीटर पर बनेगी। तो इमेज डिस्टेंस क्या होगा हमारा, इमेज डिस्टेंस होगा हमारा, जिसे कि हम वी से रिप्रेजेंट करते हैं यहाँ पर इमेज डिस्टेंस को, और वो होगा हमारे पास 20 सेंटीमीटर। और बच्चों यहाँ पर कहा हुआ है कि रियल इमेज बनानी है, तो रियल इमेज हमेशा राइट हैंड साइड पर बनती है, तो इसलिए हमारा जो साइन आएगा यहाँ पर इमेज डिस्टेंस का वो पॉजिटिव आएगा। अब हम जानते हैं कि हमारे पास जो फॉर्मूला होता है लेंस फॉर्मूला, वो होता है one by U, one by V minus one by U is equal to one by F. यहाँ पर वी रिप्रेजेंट करता है इमेज डिस्टेंस, यू रिप्रेजेंट करता है ऑब्जेक्ट डिस्टेंस और एफ फोकल लेंथ। यहाँ पर अब आइए हम ये अगर इसे थोड़ा और सिंप्लीफाई करें तो ये हो जाएगा हमारे पास one by V minus one by F is equal to one by U, ये हो जाएगा। तो हम यहाँ पर वन बाई यू निकाल सकते हैं ये वैल्यूज़ रख के। तो हमारे पास इमेज डिस्टेंस क्या है, वो है प्लस ट्वेंटी सेंटीमीटर, फोकल लेंथ है हमारे पास 5 सेंटीमीटर, तो ये हो जाएगा हमारे पास one minus four divided by twenty. तो वन बाई यू आएगा हमारे पास यहाँ से माइनस थ्री बाई ट्वेंटी, और हम कह दें या फिर यू जो होगा हमारा वो होगा माइनस ट्वेंटी बाई थ्री, और यहाँ से आ जाएगा हमारा minus six point six, minus six point six. तो हम कह सकते हैं कि जो हमारा ऑब्जेक्ट होगा वो कहाँ होगा, माइनस सिक्स पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर होगा फ्रॉम द कॉन्वेक्स लेंस। यहाँ पर बच्चों जो माइनस साइन है ये बेसिकली रिप्रेजेंट कर रहा है कि ऑब्जेक्ट जो है वो हमारा लेफ्ट हैंड साइड पर रखा हुआ है लेंस के। सो, ये हमारा डिस्टेंस आ चुका है ऑब्जेक्ट का जो कि हमसे पूछा गया था। So I hope you understood it well. Best of luck.